इस वीडियो को आप एक मिनट स्किप करके भी प्ले कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? हम फिर से वापस आ चुके हैं एक नए वीडियो के साथ। तो गाइज, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और इस हमारी बेल आइकन को भी दबा दीजिए। इस वीडियो को लाइक करिए, comment करिए और अपने फ्रेंड के साथ, फैमिली के साथ इस वीडियो को शेयर करिए। गाइज, हम बहुत सारे वीडियोज़ आपके लिए लाते रहते हैं, पूरे न्यूज़ से रिलेटेड जो भी वायरल मटेरियल होता है, जो भी बड़ी बड़ी डिबेट होती है, सबका हम आपके लिए प्रॉपर वीडियो लाते रहते हैं। तो आप हमारे चैनल से बने रहिए।
अरब हमसे क्या कह रहे हैं? क्या कह रहे हैं? शाह महमूद के साथ ये जो सलूक हुआ है, ये तो कभी हमारे साथ ये हमारे किसी वजीर खारजा के साथ कभी ऐसा बुरा सलूक तो नहीं होता।
हाँ, ये सलूक भी बयान करें ना हारून साहब।
कोई मुश्तरका एलामिया अगर नहीं तो चले, इतनी खतरनाक बात नहीं है।
नहीं, ठीक है, इशाया नहीं,
कोई ज़ोहराना नहीं, कोई अशाइया नहीं, सदर से मुलाकात नहीं, सिर्फ वजीर आजम से मुलाकात हुई, अपने सफारत खाने में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, वीज़ों पे, हर किस्म के वीज़ों पे पाबंदी है, हम पे, ईरान पे, तुर्की पे, इंडिया पे पाबंदी नहीं है।
हमें भी आके प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं,
और क्या वो कारनामा अंजाम दे, दे के आया है जिसका वो डंडोरा पीट रहे हैं कि हमने ये कहा है कि यहाँ जो वो नुमाइश होती है, क्या उसको कहते हैं, एक्सपो कहते हैं, बस नुमाइश है, उसको पता नहीं एक्सपो कहना क्यों ज़रूरी है।
एक्सपो जी,
तो वो एक्सपो में हमने दरख्वास्त की, उस पर वो गौर करेंगे, यानी ये और जी वो होनी अगले साल अक्टूबर में है, अभी तो वो अभी तो कोरोना है, अभी तो हो ही नहीं सकती।
दरख्वास्त की है हारून साहब, उसके लिए दरख्वास्त की है। मैं हारून साहब आपके अल्फाज देख रही हूं, हमने दरख्वास्त की है
दरख्वास्त की है और वो उस पर गौर करेंगे।
और अभी हम
वो हमसे क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं? देखो वो चौधरी है ना, दो, एक चौधरी तो अमारात वाले हैं, एक चौधरी हैं सऊदी अरब वाले, बाकी तो गरीब मुल्क हैं।
एक ही डिमांड है, एक ही डिमांड है, दो,
वो कह रहे हैं कश्मीर पे खामोशी इख्तियार कर लो और इसराइल को तस्लीम कर लो। तो ये तो नहीं हो सकता। आपको एक बहुत ही एहतियात के साथ चलना होगा, एक बैलेंस कायम करना होगा ईरान और तुर्की। वो कहते हैं कि तुर्की पे आप रीझ रहे हैं, ये जो ड्रामा है आपको अंदाजा नहीं है कितने बिलियन डॉलर में हमें पड़ा है।
ठीक ठीक है,
लेकिन हम, हमारा मौकफ तो गलत नहीं था, हम जो मर्जी ड्रामा देखें कोई हम पे पाबंदी लगा सकता है। अच्छा, उनका दुश्मन कौन है? आप समझ रहे हैं अरबों का दुश्मन इसराइल है। वो कहते हैं नहीं हमारा दुश्मन ईरान है।
मुसलमान मुसलमान का दुश्मन उनके मुताबिक,
नहीं, ईरानी भी कम मुतअस्सिब नहीं है, अरब भी, अरब भी मुतअस्सिब है, लेकिन इसराइल नहीं, यूनिटी तो है जब ज़ाती मफादात से ऊपर उठ चुके हैं।
मगर ये वक्त यूनिटी का है हारून साहब,
क्या किसी अरब मुल्क में कोई हुक्मरान अवाम का मुंतखब किया हुआ है? ये तो कह रहे हैं धांधली हो गई, ज़्यादा तो ये है ना कि कुछ सीटों पे धांधली हो गई। चलो फर्ज कीजिए मान लें, मतलब लोगों ने वोट तो डाले, वहां कोई वोट डालता है?
निकले तो सही,
मिस्र में कौन है? एक फौजी।
और कितने लोगों को वो फांसी दे चुका है? कितने बताइए?
मेरे मेरे नॉलेज में नहीं है।
तीन सौ आदमी को तो फांसी वो दे चुका है।
तीन सौ।
हाँ। और उसके खबर भी नहीं छपती। बाकी बादशाह हैं।
हारून साहब हम इतनी कमज़ोर पोजीशन में हैं मगर इंडिया हमसे ज़्यादा कमज़ोर पोजीशन में क्योंकि वो अंदर से टूट रहा है। फिर जो हम सर्जिकल स्ट्राइक की बात कर रहे हैं तो उसको कैसे निपटेंगे हम लोग सिक्योरिटी चैलेंजेस से?
नहीं, वो तो उसकी वजह और है। नहीं नहीं नहीं, कोई सर्जिकल स्ट्राइक नहीं। देखिए, बात यह है, ये ख्वाब तो मैं दस साल से, एक आपको पता है जमाना था कि जब chief of army staff briefing दिया करते थे और हम उसमें जाया करते थे।
हम्म। हम्म।
और मैं ज़ाती तौर पर भी बहुत दफ़ा एक चीफ ऑफ़ आर्मी स्टाफ से मिला, दूसरे से भी मिला। उस वक्त ये यानी 2007 में 8 में 9 में 10 में ये बातें सुनने में आती थी। ख्वाहिश तो उनकी ये हमेशा रही है कि पाकिस्तान के छोटे से इलाके पर कब्जा करके पाकिस्तान से सरेंडर कराएँ।
ठीक।
लेकिन इंडिया वो जंग नहीं लड़ेगा जब वो जीत ना सकता हो। उसकी कमजोरी क्या है? उसके पास वो लड़ने वाला नहीं है। सरगोधा में एक तोपची को यह हुक्म दिया गया 65 की बार में कि ये जहाज़ जो आ रहे हैं ये हमारे हैं, पाकिस्तान के, इस पे इस पे तोप न चला देना। ठीक है?
ठीक।
उसने वो जहाज़ मार गिराया और वो इंडिया का था। उससे पूछा गया कि तुम्हें कैसे पता चला इंडिया का?
कि इंडिया का जो है हाँ।
हमने तुम्हें तो कहा था पाकिस्तान का। उसने एक फिक्रा कहा दर्जुमान पंजाबी, सब आवाज़ साढ़े जहाज़ देने सी।
क्या बात है।
इतनी हिस्सियात तेज हो जाती है। देखिए जो पाकिस्तानी सोल्जर है इसका कोई बदल नहीं। दूसरे इक्विपमेंट में अगरचे हमें अब वो मिसाइल सिस्टम चाहिए जो तुर्की ने ख़रीदा, पैसे हमारे पास नहीं है, जो रूस ने बनाया है, जिसकी रफ्तार कुछ सत, सत्रह अट्ठारह हज़ार किलोमीटर फ़ी घंटा है।
घंटा सत्रह अठारह हज़ार।
वो जहाज़ है दुनिया के बेहतरीन जहाज़ से पाँच चार गुना तेज। वो 400 किलोमीटर अगर फासले पे हो जहाज़, 400 किलोमीटर 500 किलोमीटर, तो उसको गिराया जा सकता है। लेकिन हमारे पास मिसाइल अच्छे हैं, इंडिया अभी वो खरीदने वाला है।
लेकिन हारून साहब सर्जिकल स्ट्राइक की वो कहते हैं काबिल एतमाद मालूमात हमारे पास मौजूद हैं ये मुशीर कौमी सलामती मुईद यूसुफ साहब फरमा रहे हैं।
नहीं नहीं, वो तो हमेशा से प्लान किए बैठे हैं ना, लेकिन करेंगे तो उसकी प्राइस क्या है? वो जो ज़िया हक ने कहा था उनसे, राजीव गांधी से, कि तुम्हारा तो नामो निशान मिटा देंगे, लंबी जंग नहीं वो लड़ सकते। कौन सी जंग उन्होंने हमसे जीती है? भाई मशरकी पाकिस्तान में हमारी तो सिर्फ दो डिवीजन आर्मी थी और अवामी बगावत थी और सियासी मसला था, और इख्तदार के तीन हरीस जनरल जाओ, जनरल सॉरी याह्या खां और शेख मुजीबर रहमान और भुट्टो जो है वो एक दूसरे के दरपे थे। और शेख मुजीबर रहमान का क्लेम तो एक लिहाज से ठीक था कि उसकी मेजॉरिटी थी। भुट्टो साहब मरकजी हुकूमत में हिस्सा किस हिसाब पे मांग रहे थे, दो सूबे में बन सकती थी। और या यहाँ किस खुशी में कह रहा था कि मुझे बाख्तियार सदर बनाओ,
ठीक, लेकिन हारून साहब ये मानना पड़ेगा अंदरूनी महाज पे अभी हम कमजोर हैं, खारजा महाज पे हमें क्या करने की जरूरत है? अमन सिर्फ पाकिस्तान कायम नहीं कर सकता।
कोई बात नहीं, कौ, कौमों पे मुश्किल वक्त आते हैं, मसला ये नहीं है, ताकत एक नफ्सियाती चीज़ है। मुसलमानों का सबसे सुनहरी दौर कौन सा है? जनाब उमर फारूक आज़म का दौर कहा जाता है ना, जनाब अबू बकर सिद्दीक का तो सवा दो साल का अरसा है और उसमें बगावत बस ख़त्म कर दी गई।
दोस्तों यहाँ पर होता है वीडियो ख़त्म, आप यहाँ से वीडियो छोड़कर जा सकते हैं। अपने पाकिस्तान के इस पत्रकार को बहुत अच्छे से सुना होगा और आपने इस पत्रकार की जो बातें इसने कही उसमें आपने सुनते सुनते कुछ मुस्कुराहटें और हंसी जैसे माहौल का भी सामना किया होगा, क्योंकि इसने इस तरीके की बेवकूफ़ी भरी बातें की हैं। आपने सुना इस पत्रकार ने बीच में बोला कि पाकिस्तान आर्मी का एक फौजी जो तोप चलाता है, तोप चलाता है, तोप, तोप, मिसाइल नहीं, तोप, तोप चलाता है, वो पाकिस्तान और इंडियन आर्मी के जहाज़ को इस तरीके से पहचानता है कि अगर पाकिस्तान का जहाज़ जाता है तो उसके कान में कुछ अलग आवाज़ आती है और हिंदुस्तान का जहाज़ जाता है तो उसके कान में कुछ अलग आवाज़ आती है। इस तरीके से इसने मतलब बहुत ऊपर जो हज़ारों फुट ऊपर ज़मीन से उड़ते हैं जहाज़, उनको इस तरीके से पहचान कर तोप से, तोप से गिरा दिया। आप समझ सकते हो, तोप से गिरा दिया। तो इस पत्रकार का नॉलेज, इस पत्रकार की बेवकूफ़ियाँ भरी बातें का स्टैंडर्ड आपने इसी बातों से, इसी मतलब इसी टॉपिक से लगा लिया होगा। अब बात करते हैं पाकिस्तान के जो फॉरेन मिनिस्टर की ज़बरदस्त बेइज्जती हुई है दुबई और दुबई मतलब दुबई और यूएई और सऊदी अरेबिया, मतलब सऊदी अरेबिया और यूएई में हुई है बेसिकली। दुबई तो मैंने नाम ले लिया, सऊदी अरेबिया और यूएई में ये अभी गए थे विज़िट में, पाकिस्तानियों के जो वीज़ा कैंसिल हुए हैं उन्हें रीएक्टिवेट कराने, मतलब जो पाकिस्तानियों को वीज़ा नहीं मिल रहे हैं, उन्हें वर्क परमिट नहीं मिल रहा है, तो उसे फिर से चालू कराने गए। हालांकि उसमें इन्हें कुछ नहीं मिला, उसे वहाँ के जो मतलब जो बोलते हैं बादशाह हैं, उन्होंने उन्होंने इनसे मिलने से इनकार कर दिया। ये वहाँ के अबू धाबी के छोटे से, मतलब यहाँ के अबू धाबी के छोटे से क्या बोलते हैं म्यूनसिपालिटी, मतलब इंडिया नगर पंचायत के अध्यक्ष से मिलकर आ गए और बोले भैया कुछ नहीं होने वाला, निकलो। उन्होंने भी बोल दिया। उसके बाद इन्होंने क्या किया, वहाँ पर कर दिया एक पीसी। पीसी में इन्होंने इंडिया के खिलाफ पीसी की, इंडिया के खिलाफ बोला कि इंडिया बहुत जल्दी पाकिस्तान पर करेगा एक और सर्जिकल स्ट्राइक, तो हम इसका बहुत मुंह तोड़ जवाब देंगे। जो किसानों का मुद्दा चल रहा है उससे मतलब मोदी जो नज़रें हटाने के लिए, उस मुद्दे से भटकाने के लिए भारत कर सकता है फिर से पाकिस्तान पर एक सर्जिकल स्ट्राइक। ये वही पाकिस्तानी है जो पिछली दो सर्जिकल स्ट्राइक को सर्जिकल स्ट्राइक मानते ही नहीं अब, और इनको डर लगा है तीसरी सर्जिकल स्ट्राइक का। तो आप समझ सकते हैं दोस्तों इन फट्टुओं की बातें, इन बेवकूफ़ों की बातें। और यहाँ पर इस बेवकूफ़ पत्रकार ने एक बात और बोली है जो कि सच है। सच ये है कि सऊदी अरेबिया और यूएई की तरफ से पाकिस्तान पर प्रेशर पड़ रहा है कि आप कश्मीर को मानो भारत का हिस्सा और इसराइल को भी कंसीडर करो एज अ कंट्री। ज़्यादा होशियारी मत मारो, नहीं तो यहाँ से पूरे लोग जो हैं आपके वो निकलेंगे और जो पुराना कर्जा है वो वापस करो और तेल वेल भी नहीं मिलेगा, समझ रहे हो। फिर लेते रहो ईरान से तेल, टर्की से तेल भीख लो, चाइना से भीख लो। तो पाकिस्तान के जो ऊपर है इस समय है ज़बरदस्त प्रेशर। और आपको पता है भारत यूएई, भारत सऊदी अरेबिया और भारत के साथ जो भी अन्य अरब देश हैं उनके कितने स्ट्रॉन्ग संपर्क हैं, कितने स्ट्रॉन्ग रिश्ते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से पाकिस्तान फंसा हुआ है मझधार में, और आप हमें ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा ये वीडियो। और इस वीडियो में जो ख़ास बात थी वो ख़ास बात यही थी कि पाकिस्तान ने इनडायरेक्टली ये माना है कि सऊदी अरेबिया ने पाकिस्तान के ऊपर बनाया है प्रेशर कि आप भूल जाओ कश्मीर को और कश्मीर को मानो भारत का हिस्सा। इसके ऊपर दोस्तों मैंने एक अपने पिछले वीडियो में एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें ताहिर गोरा और हामिद पसानी थे, आप वो वीडियो देख सकते हैं। उस वीडियो में आपने देखा होगा हामिद पसानी और ताहिर गोरा ने इसी टॉपिक को लेकर ज़बरदस्त तरीके से डिस्कशन किया है। मतलब स्पेशली ये टॉपिक था जिसमें वो बात कर रहे हैं कि सऊदी अरेबिया और अरब जो देश हैं, अरब देश हैं, यूएई और सऊदी अरेबिया बेसिकली सबसे स्ट्रॉन्ग देश हैं, मतलब सबसे पैसे वाले देश हैं, वो पाकिस्तान पर प्रेशर डाल रहे हैं कि अगर आप कश्मीर की बात करेंगे तो आपके लोगों की यहाँ से होगी छुट्टी और आपको यहाँ नहीं मिलेगा कोई काम। तो आप कश्मीर कश्मीर करना छोड़ें और कश्मीर की बातें यहाँ पर बिल्कुल ना करें। आपको पता होगा कुछ मुसलमान जो यूएई में बसे हैं उन्होंने भारत को लेकर कश्मीर कश्मीर करना किया था, जिसके बाद उन्हें वहाँ से भगा दिया गया, निकाल दिया गया। तो आप समझ सकते हैं कि कितना स्ट्रिक्ट है सऊदी अरेबिया और यूएई जो कश्मीर कश्मीर करते हैं पाकिस्तान में। और इवन भारत के जो मुसलमान ने वहाँ पर जाकर प्रोटेस्ट किया था, इस ऐसे कुछ हिस्सों में बांग्लादेश के कुछ मुसलमानों ने प्रोटेस्ट किया था, उन्हें भी वहाँ से वापस किया गया। तो चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को ख़त्म। आपसे रहेगी रिक्वेस्ट, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए, वीडियो को लाइक करिए, कॉमेंट बॉक्स में अपने सुझाव जरूर शेयर करिए। धन्यवाद दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय।